वेलकम वेक टू माई चैनल टी आडी ओची अन पीएसा एडुकेशन आज हम बात करेंगे रेल्वे के एल्डीसी एकजाम जीडीसी एकजाम तथा डिपार्टमेंटल एकजाम के बारे में तो आज अब इस वीडियो में आपजेटिक क्वेश्चन के बारे में डिसकस करेंगे तो आए्ये हम देखते हैं पहला कोस्चन है अस्टेप ग्रेडियन्ट वीच है एंश्ट एश्ट्रा इंजन फोईलिंग is known as Option है A नमर में Puser Gradient, B में है Ruling Gradient, C में है Renable Gradient और D में है Momentum Gradient तो इसका जो answer होगा वह होगा A नमर Puser Gradient Next question जो है वह है 2 नमर Raging Gradient Float by a Following Gradient in knowledge Option है A नमर में Ruling Gradient, B में है Momentum Gradient, C में है Puser Gradient और D में है Angular Gradient तो इसका answer होगा B नमर Moment Gradient Next question जो है वह है 3 नमर तो 3 नमर का question है The safety in railway in India is looked after by Option है A नमर में Ministry of Railway, B में है Commission of Railway Safety, C में है Railway Board और D में है Headquarter Office तो इसका answer जो होगा वह होगा B नमर Commission of Railway Safety Next question जो है वह है 4 नमर के तरगत आता है Next question जो है वह है 5 नमर का The ruling gradient is 1 in 200 on a section of the BG track If the track is lead in that place at a curve of 5 degrees The allowable ruling gradient on the curve will be Option है A नमर में 1 in 16.7, B में है 1 in 400, C में है 1 in 240, D में है 1 in 333 तो इसका जो answer होगा वह होगा D नमर 1 in 333 Next question 6 नमर The number of stations on Indian railways is Option है A नमर में 6,000 approximately B में है 7,070 approximately C में 8,000 approximately T में है 9,000 approximately तो इसका answer जो होगा वह होगा B नमर 7,070 approximately Next question है 7 नमर longest tunnel on Indian railway is Option है A नमर में खुर्वूदे tunnel on कंकन railway B में है नियर लोना वाला between monkey hill and खंडाला station C में है कालका सिमला और D में है डाजलिंग hill railway station तो इसका जो answer होगा वह होगा A नमर खर्वूदे tunnel on कंकन railway कंकन railway का headquarter ने भी मुंबे है Next question 8 नमर Longest railway bridge on Indian railway is Option है 1 नमर में Sawn bridge at Derry on Sawn 2 नमर में है योमना bridge at Kalpi 3 नमर में option है गंगा bridge near Patna और 4 में option है पंबन bridge तो इसका जो answer होगा वह होगा 1 नमर सौन bridge at Derry on Sawn जो की बिहार में इस्तित है Longest passenger train on Indian railway is Option है 1 नमर में प्रियाग राज एक्सप्रेस 2 में है कालका मेल 3 में हिम सागर एक्सप्रेस और 4 में है लखनो मेल तो इसका जो answer होगा वह होगा 1 नमर प्रियाग राज एक्सप्रेस Next question जो है वह है 10 नमर Railway station at the highest attitude on Indian railway is Option है 1 नमर में घूम अस्टेशन इन डार्जलिंग हिमालियन railway 2 में सीमला अस्टेशन और कालका सीमला railway line 3 में है माउंट आबू एंड आबू रोड माउंट रोड अस्टेशन और 4 में है जोगेंदर नगर और पाठान कोट जोगेंदर नगर सेक्षन तो इसका जो एंसर होगा वह होगा 1 नमर घूम अस्टेशन इन डार्जलिंग हिमालियन railway नेस्ट कोश्चन जो है वह है ट्रेक एंड ट्रेक गेश से अब हम ट्रेक एंड ट्रेक गेश से रिलेटेड कोश्चन के बारे में जानेंगे तो पहला कोश्चन जो है वह है ट्रेक एंड ट्रेक एंड गेश से इसका पहला आप्शन है नमर ग्रूप B रूट B में है ग्रूप A रूट C में है ग्रूप D रूट और D में है ग्रूप C रूट तो इसका जो एंसर होगा वह होगा C नम्मर ग्रूप D रूट नेस्ट कॉस्चन टू नम्मर ट्रेक अस्टेक्चर फोर प्राइबिट साइडिंग विद ओपरेटिंग अस्पिट 50 to 100 के MPH is the same एस ट्रेक अस्टेक्चर as specified for अप्शन है A नम्म में ग्रूप A रूट B में ग्रूप B रूट इंडिकेट विच अपधा अस्टेक्चमेंट इस इनकर्ट विद रिगार्द तो करणिंग अफ विल्स अप्शन है ए नम्मर में करणिंग अफ विल्स हेल्प टाव विकिल तो नेगटर्ट यह कर्व समुतली B में है इट हेल्स इस समुतली रीडिग C में है it increases wear and tear of wheels flanks D में है it enable the outer wheel of vehicle to take a longer distance E में है it restate the strength of vehicles तो इसका answer C number होगा It increases wear and tear of wheels flanks इस तरह के question आपको LDC exam तथा GDC exam या फिदिपार्टमेंटल exam में आते हैं Next question 4 number Tilting of rails is done at a slope of Option है A number में 1 in 30 B में है 1 in 25 C में है 1 in 20 और D में है 1 in 15 तो इसका answer C number होगा 1 in 20 Next question 5 number Clear perpendicular distance between inner face of two rails is Option है A number gauge of track B में है inner gauge C में है wheel base और D में है wheel gauge तो इसका जो answer होगा वहा होगा A number gauge of track Next question जो है वहा है 6 number The ratio of wheel diameter to gauge is about Option है A number 0.40 B में है 0.55 C में है 0.75 और D में है 0.90 तो इसका answer जो होगा वहा होगा C number 0.75 Next question 7 number The train runs fast on BG then on MG rail Because its speed is directly proportional to Option है A number में weight of the train B में है gauge width C में policy of railway board और D में है length of the train तो इसका answer A number होगा weight of the train Next question 8 number The ratio of maximum Kent E and gauge G in India is about Option है A number में 1 by 100 B में है 1 by 50 C में है 1 by 10 और D में है 1 by 25 तो इसका answer C number होगा 1 by 10 Next question 9 number Composite sleeper index is employed to determine Option है A number में Slipper density requirement B में है number of fixer required for a particular type of sleeper C में है durability of sleeper D में है mechanical strength of wooden sleepers and thereby given its suitability as to be used as least sleepers तो इसका answer D number होगा mechanical strength of wooden sleepers and thereby given its suitability as to be used as lee sleepers Next question जो है what 10 number The maximum permissible speed recommend for Indian railway 4, 1, and 8, and half crossing is Option है A number में 16 k mpH B में है 20 k mpH C में है 24 k mpH D में है 32 k mpH तो इसका जो answer होगा वह होगा A number 16 k mpH Next question जो है वह है 11 number What is the weight per meter length of 52 kg rail Option है A number में 54.14 kg B में 50.25 kg C में 51.89 kg और D में 53.85 kg तो इसका answer C number होगा 51.89 kg Next question 12 number What is the height of 60 kg rail section Option है A number में 180 mm B में 172 mm C में 185 mm और D में 165 mm तो इसका answer B number होगा 172 mm Next question जो है वह है 13 number In M plus 7 sleeper density How many sleepers are there in a kilometer track Option है A number में 1660 numbers B में है 1540 numbers C में है 1310 numbers और D में है 1440 numbers तो इसका answer जो है वह होगा B number 1540 numbers Next question 14 number What is the assessed GMT service life of 60 kg 90 UTS rate Option है A number 650 GMT B में है 600 GMT C में 800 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 GMT Next question 15 What is the ascendant GMT service life of 52 kg 90 UTS rate Option है A number 650 GMT B में 600 GMT C में 525 GMT D में 500 GMT D में 500 GMT तो इसका answer C number होगा 525 GMT Next question 16 number What is the full form UTS of rails A में option है ultimate technical strength B में है ultimate tension strength C में है upper top surface D में है none of the above तो इसका answer B number होगा Ultimate tensile strength Next question 17 number What is the width of head of 52 kg rail section Option है A number में 70 mm B में है 75 mm C में 67 mm और D में है 60 mm तो इसका answer जो होगा C number 67 mm Next question 18 number What is the full form of GMT Option है A number में gross million tons B में है gross minimum thickness C में है gross maximum thickness तो इसका answer जो है वह होगा A number gross million tons Next question जो है वह है 19 number In Indian railway How many gauge of track has been Option है A number में 1 B में है 3 C में है 2 D में है 4 तो इसका answer B number होगा 3 Next question 20 number What is the highest speed of train in Indian railway Option है A number में 1040 km B में है 120 km C में 160 km D में 130 km तो इसका answer C number होगा 160 km Next question 21 number How many divisions in northern railway Option है A number में 5 B में है 4 C में है 6 और D में है 3 तो northern railway में 5 divisions हैं Next question 22 What do you mean by BG Option है A number में Big gauge B में है broad gauge C में है buffer gauge और D में है none of the above तो इसका answer है B number broad gauge Next question 23 number What do you mean by RDSO Option है A number research and development standard organization B में है railway development and standard organization C में है regional development and standard organization और D में है none of the above तो इसका answer A number होगा देखें यहाँ पे गलत दिया हुआ है इसका answer होना चाहिए research design and standard organization Next question 24 number What is the headquarter of northern railway Option है A number में New Delhi B में है Lucknow C में है Mumbai D में है Kolkata तो इसका answer A number होगा New Delhi इस तरह हम इस वीडियो में आपको LDC examination, GDC examination तथा departmental examination के objective question के बारे में मैंने बताया धन्यवाद